नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे गार्डन में, मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमें सकर्स जो हमारे पौधों में होते हैं उन्हें हटाना क्यों ज़रूरी है, क्या नुकसान है सकर्स के होने का, पौधों पे किस प्रकार इफेक्ट पड़ता है और पौधों के ग्रोथ में क्या रोल होता है सकर्स का। तो पूरी डिटेल में हम जानेंगे इस वीडियो में। हम टमाटर के पौधे पे बात करेंगे कि टमाटर के पौधे में से सकर्स हमें क्यों हटाना चाहिए, क्या रीजंस हैं उसके पीछे और क्या ग्रोथ पे असर पड़ता है। तो पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा, अंत तक वीडियो में बने रहिएगा। इससे पहले अगर आप सभी मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि कोई भी वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। तो आइए दोस्तों, आज के टॉपिक को हम डिस्कस करते हैं। जो भी मेरी थोड़ी बहुत नॉलेज है उस हिसाब से मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि सकर्स क्यों हमें हटाने चाहिए, और मैं कुछ लाइव एग्जांपल्स भी दूंगा आपको, इसमें दिखाऊंगा भी, क्योंकि कुछ पौधे हैं मेरे जिनमें से मैंने सकर्स रिमूव नहीं किए हैं और कुछ हैं जिनमें से मैंने सकर्स रिमूव किए हुए हैं, तो दोनों में क्या अंतर आता है वो मैं पूरा आपको बताऊंगा इस वीडियो में। दोस्तों, जो पहली चीज़ होती है सकर्स के होने से पौधे का जो ग्रोथ होता है, जो फोकस होता है, वो मेन स्टेम होती है जो पौधे की, वो जब पौधे की ग्रोथ हाइट पकड़ती है, ऊपर उठती है, तो जो हमारे फ्रूट्स लगते हैं ऊपर की तरफ वो साइज में बड़े होते हैं। तो जब हमारे सकर्स नीचे से ही निकल जाते हैं, जब भी आप सकर्स देखेंगे तो हमारे बॉटम से पौधे के जड़ से थोड़ी ऊपर से सकर्स निकलने स्टार्ट कर देते हैं। तो जब वो सकर्स हम रिमूव नहीं करते हैं, वो सकर्स पौधे में रह जाते हैं, तो वो पौधे की जो एनर्जी होती है वो नीचे ही वेस्ट होती जाती है। तो इसलिए पहला जो मेन रीज़न होता है सकर्स को रिमूव करने का, वो ये होता है कि जो पौधे की एनर्जी होती है, जैसे कि अभी मैं दिखाऊं आपको, ये पौधा है मेरा, इसमें मैंने इस गमले में, इस पॉट में चार पौधे लगा रखे हैं टमाटर के, जो कि मैंने Thermocol pot से बनाया है। इसका लिंक, डिटेल वीडियो आपको चैनल की उसमें मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं इसका लिंक डाल दूंगा। अगर आप इस प्रकार पॉट बनाना चाहते हैं तो उस वीडियो को देख सकते हैं। तो इसमें दोस्तों मैंने चार पौधे लगा रखे हैं टमाटर के। अब देखिए मैंने इनके नीचे से प्रूनिंग कर दी है, जो भी पत्तियां थीं, अब देखिए एक और सकर्स निकल रही हैं जो मेरे से रह गई थी, तो इसको भी मैं धीरे से इससे हटा दूंगा। तो ये सकर्स जब मैं नीचे, हम नीचे से हटा देते हैं अपने पौधों से, तो इसकी जो ग्रोथ होती है, इसका जो तना होता है हमारे पौधे का, पहले तो तना मजबूत हो जाता है। आप देखिए इसका तना कितना हेल्दी है। आप सभी पौधों के तने को देखिए, ये हेल्दी हो जाते हैं। और जो इनकी ग्रोथ होती है वो ऊपर की तरफ़ उठ जाती है और जो ऊपर हमारे फ्लावर्स होते हैं, जैसे देखिए इसमें टमाटर लग भी चुके हैं। अभी मैं और दिखाऊँ, और बड़े बड़े भी टमाटर हो चुके हैं। तो इनमें टमाटर आपके लगने स्टार्ट हो गए हैं। जैसे देखिए इधर भी टमाटर लग रहे हैं। तो जब हमने नीचे से सकर्स को रिमूव कर दिया तो एक तो जो पौधे, जो पत्तियाँ होती हैं, नीचे मिट्टी में लगी रहती हैं तो उससे बीमारी फंगस भी निकलते हैं। तो इससे हमारी जो पौधे की जड़ के आसपास का सरफेस है, मिट्टी है, वो साफ़ होती है। आप मिट्टी में कोई भी कंपोस्ट दे सकते हो, पौधे की देखभाल अच्छे से कर सकते हो, आपके पौधे पे धूप भी अच्छी लगेगी नीचे तक, जड़ तक। तो सकर्स हटाने का पहला फ़ायदा ये है कि आपके पौधे की ग्रोथ अच्छी होगी। दूसरा देखिए, ये इसकी, इस प्लांटर में से मैंने सकर्स रिमूव नहीं किए हैं, तो इसमें मुझे कंपोस्टिंग करने में भी काफ़ी कठिनाई होती है। और जो पौधे की ग्रोथ है, इसमें देखें आप अभी तक फ्रूट नहीं आया है। दोनों पौधे एक साथ के लगे हुए हैं, पर इनमें फ्रूट नहीं आया अभी। ये कुछ फ्लावर्स हैं, ये देखिए फ्लावर्स कितने कमज़ोर हैं। जो मेन स्टेम है इसकी, इसके फ्लावर्स देखिए कितने कमज़ोर हैं और इनमें फ्रूटिंग की चांसेस बहुत कम है। तो इस प्रकार फ्लावरिंग तो होगी, पर फ्रूटिंग के चांसेस बहुत कम होंगे। और जो सकर्स निकल के आते हैं, जब सकर्स मोटे हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं, तो उसमें जो फ्लावरिंग आती है, उस फ्लावर्स में बड़े फल हो भी नहीं सकते, क्योंकि वो साइड ब्रांचेज होती हैं, उनमें छोटे छोटे फल होते हैं, जो कि हमारे मेन स्टेम को भी नुकसान पहुंचाते हैं। उनके भी फ्रूट्स छोटे होते हैं उन सकर्स की वजह से, और सकर्स में तो छोटे फूल आते ही हैं। और जो नीचे रह जाती है मिट्टी, आपकी मिट्टी आप देख नहीं सकते, उसमें कंपोस्टिंग करने में आसानी दिक्कत होती है। और जो पत्ते मिट्टी में लग रहे होते हैं, तो जब हम वाटरिंग करते हैं तो उससे पौधों में बीमारियाँ, पत्तों में बीमारियाँ आती हैं और नीचे के पत्तों से फिर ऊपर तक पूरे पौधे में बीमारी आनी स्टार्ट हो जाती है। तो हमें पौधों के सकर्स को ज़रूर हटाना चाहिए। हाँ, लेकिन सकर्स आप हटाएँ तो एक समय रहते हटा दें, जब सकर्स छोटे हों। वो जब पौधे का रूप ले ले, फिर आप सकर्स हटाओगे तो फिर तब तक आपकी जो पौधे की जो मेन स्टेम है वो कमज़ोर हो चुकी होती है। जैसे कि ये देखिए, ये मेरा पौधा है, इनमें से भी मैंने नीचे से हटा दिया। एक सकर जो मेरी बड़ी हो चुकी थी तो मैंने उसे नहीं हटाया, उसमें देखिए फ्रूटिंग आ रही है उसमें भी। तो आप एक आधे जैसे ब्रांचेज निकल चुकी होती हैं तो आप उनको छोड़ सकते हो, बाकी आप सारे सकर्स हटा दिए। तो इस प्रकार देखिए इसमें कितनी सारी, कितने सारे टमाटर लग रहे हैं, आप देख सकते हैं। ये गुच्छों में मैंने पूरी तरह से, ये देखिए इसकी स्टेम देखिए कितनी है, अच्छी खासी हेल्दी है। और इसमें आप टमाटर देखिए, पूरे गुच्छे में टमाटर आ रहे हैं। और मैं आपको दूसरा एग्जाम्पल दिखाता हूँ।
ये देखिए, इसमें भी आपको टमाटर गुच्छों में दिखेंगे। ये पौधे, ये पौधा दोनों सेम एक साथ के लगे हुए। इसमें मैंने सकर्स रिमूव नहीं किए हैं। आप देखिए, पौधा नीचे से ही इसका मेन स्टेम बिल्कुल मजबूत नहीं हो पाया, कई सारे ब्रांचेस निकल गए और उसमें जो फ्लावर्स हैं आप उसकी भी देख सकते हैं कंडीशन कितना बेकार है, और इसमें फ्रूट्स भी ना आ रहे हैं और आ भी नहीं पाएंगे। और अगर अब अगर मैं इसके सकर्स रिमूव भी करूँगा तो इसकी मेन स्टेम तब तक हमारी ख़राब हो चुकी है, उसमें हेल्थ अच्छी हेल्दी नहीं है मेन स्टेम। देखिए सकर्स के जैसी ही वो भी हो चुकी है, तो अब इसको हमें रिमूव करने का भी कोई फ़ायदा नहीं होना है। तो आप लोगों से आ, मैं अपने एक्सपीरियंस के आधार पे ये साझा करना चाहता था, क्योंकि मेरे कुछ पौधे ख़राब हुए हैं तो मैं नहीं चाहता कि आप लोगों के भी हों। तो जो भी पौधे आप टमाटर के या फिर मिर्च के जो भी लगाते हो, तो उनके सकर्स जो है नीचे से करीब आठ नौ इंच तक के जितने भी सकर्स हैं या फिर जो उनकी पत्तियां हैं उन्हें रिमूव कर दें, ताकि आपका जो पौधा है, जो उसकी मेन स्टेम है, वो अच्छी ग्रोथ ले सके, जो उसका तना है वो मजबूत हो जाए। जब पौधा एक बार नीचे से मजबूत हो जाएगा तो ऊपर जितनी भी ब्रांचेस निकलेंगी उनमें फ्रूटिंग अच्छी और बड़ी होगी, साइज़ भी बड़ी होगी। तो ये आपको सकर्स हटाना बहुत ही आवश्यक है। और जब सकर्स हटे होंगे तो आप मिट्टी को अच्छे से देख सकते हैं, उसमें पानी की कमी आपको पता चलेगी, कंपोस्टिंग आप अच्छे से कर पाओगे, तो पूरी केयर आप पौधे की अच्छे से कर पाएंगे सकर्स को हटाने के बाद। तो ये कुछ टिप्स थे दोस्तों जो मेरे एक्सपीरियंस के आधार पे मैंने आप लोगों के साथ साझा किया। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपना प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।